Hello guys, welcome back. तो आज हम बात करने वाले हैं 29 अगस्त को मार्केट या फिर banknifty क्या क्या price action सिनारियोस क्रिएट कर सकता है। प्लस कल finnifty का एक्सपायरी भी है, तो उसके अकॉर्डिंग भी जो भी Price Action अ, कल क्रिएट हो सकता है वो सब चीज़ें आज डिस्कस करेंगे, राइट। तो ये है अपना अप-, अपना banknifty का फ्यूचर्स का चार्ट वीकली पे। तो आप देख सकते हो कि क-, कल वाले या फिर बोल सकते हो कि पिछले वीक का जो भी कैंडल है तो ऊपर से अच्छा खासा वीक बोल सकते हो, अच्छा खासा सेलिंग प्रेशर हमें लास्ट लास्ट में देखने को मिला था। बट एक चीज यहाँ पर दे-, मैंने बोली थी प्रीवियस वीक भी कि स्टार्टिंग में जो भी एक दो दिन या फिर दो तीन दिन हमें बाउंस देखने को मिल सकता है, और मे बी if ये लेवल सस्टेन ना करे जहाँ पर प्राइस ने बाउंस ले तो वो स-, if level टूटे तो हमें अच्छा खासा नीचे साइड का मोमेंटम भी मिल सकता है, राइट। तो आज हमें देखने को मिला कि प्राइस, अ, थोड़ा बहुत गैप अप ओपन हुआ और अच्छा सा वन साइडेडली ऊपर की साइड मूव, मूव करना स्टार्ट कर दिया था, राइट। तो ये एक चीज हमें banknifty में देखने को मिली। अभी एक सिनारियो यहाँ पर क्या क्रिएट हो रहा है कि कहाँ से सेलिंग स्टार्ट हुई थी, तो यहाँ पर आप देखोगे ना तो ये वाला एक अपना लेवल है 45,000 आई थिंक। तो 45,000 से आप देख सकते हो कि वन साइडेडली, अ, बोल सकते हो कि लमसम 1000 पॉइंट प्राइस यहाँ से नीचे आ गया था, राइट। तो इफ जब तक प्राइस 45,000 के ऊपर नहीं जाता तब तक हमें सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है, राइट। ये एक सिंपल सी सिनारियो आपको यहाँ पर दिख सकता है। प्लस आप यहाँ पर भी एक चीज देख सकते हो, <coughs> सॉरी गाइस, यहाँ पर नीचे से आप प्रॉपरली ये वाला बॉटम गिन के भी चलोगे ना तो ये अच्छा अच्छा मतलब बोल सकते हो कि 600 पॉइंट का ये वाला रैली है। तो इफ ये वाला वन साइडेड 600 पॉइंट का रैली का भी आप रिट्रेसमेंट में गिनने जाएँगे ना अपने, तो यहाँ से भी आप 0.5 या फिर 0.3 वाला लेवल गिनने जाए तो भी एक थोड़ा बहुत डाउन साइड का मोमेंटम हमें एक्सपेक्टेड है। और एक चीज आप देख सकते हो कि नीचे से ना ये वाला अच्छा खासा एक ट्रेंड लाइन नीचे से चलता आ रहा है। प्लस बोल सकते हैं मे बी ये आज ब्रेकडाउन भी दे दिया प्राइस ने, तो देखते हैं कहाँ, कहाँ तक मतलब मार्केट, अ, ये वाला जो भी ट्रेंड लाइन है वो उसका ब्रेकडाउन देके कहाँ तक हमें मोमेंटम दे सकता है। अभी जो भी इंट्राडे सिनारियोस क्रिएट हो सकते हैं उसकी बात करते हैं। तो अपने पास है ना ये वाला जो भी फोर्टी फोर, अ, थ्री सिक्सटी के अराउंड ये वाला एक, अ, सपोर्ट एरिया है, बिकॉज वो सब पहले रेजिस्टेंस का काम कर रहा था, अभी वो ब्रेक होकर, अ, सपोर्ट बन गया, राइट। तो यहाँ पर इफ प्राइस फ्लैट या फ्लैट टू नेगेटिव ओपन होता है तो अपने पास ये फोर्टी फोर थ्री सिक्सटी तक का एक टारगेट तो है ही है कि प्राइस यहाँ तक नीचे आके एटलीस्ट यहाँ पर एक बार यहाँ तक तो आ ही सकता है, राइट। यहाँ पर फिर वो थोड़ा बहुत बाउंस होगा, इफ सेलिंग प्रेशर ज्यादा हो, होगा तो फिर ये जो भी आज के लोज है, और आज के लोज और जो भी प्रीवियस टू प्रीवियस डे का क्लोज है तो वहाँ तक के सिनारियोज या फिर बोल सकते हो वहाँ, वहाँ तक के टारगेट्स हमें मार्केट दिखा सकता है, राइट। तो ये हो गई स्पेसिफिक banknifty का नेगेटिव सिनारियो कि प्राइस इफ नेगेटिव होगा, नेगेटिव या फिर फ्लैट ओपन होता है तो फिर फोर्टी फोर थ्री सिक्सटी या फिर जो भी अपना बोल सकते हो कि फोर्टी फोर टू थर्टी है पर मतलब टू फिफ्टी लेके चलो चलो कि मतलब चौवालीस हजार दो सौ पचास तक के टारगेट्स तो ये एटलीस्ट दिखा ही सकता है नीचे, इफ उसमें अच्छा खासा सेलिंग प्रेशर दिखा तो। ओके, तो मैं मतलब फोर्टी फोर टू फिफ्टी तक के टारगेट्स या फिर हाँ ठीक है वो देखने जाए तो भी मतलब नीचे दो सौ ढाई सौ पॉइंट की जगह हमारे पास है, राइट। और एक ये वाला सिनेरियो कि मतलब प्राइस फ्लैट भी ओपन होता है या फिर थोड़ा बहुत सेलिंग प्रेशर दिखाता है। इफ अभी क्या चाहिए, एक चीज है कि मतलब जो भी रेंज हमने पकड़ी है ओआई डेटा के हिसाब से कि चवालीस पाँच सौ से चवालीस हजार की रेंज है, तो उसके अकॉर्डिंग तो मार्केट टॉप पर है, राइट। तो इफ प्राइस को वो वाली रेंज प्ले करनी होगी ना, तो ये अच्छा खासा सेलिंग प्रेशर में भी हमें नीचे की साइड दिखा सकता है। पर आज की क्लोजिंग के अकॉर्डिंग भी इफ ये जो भी नियरेस्ट एक उसका सपोर्ट जोन है ना, वो 120-130 पॉइंट नीचे है, तो हमारे पास मतलब कम से कम वो एक रेंज तो है प्ले करने के लिए। प्लस हमारा जो भी BTST भी है, आप देख सकते हो कि वो नीचे की साइड हमने दिया हुआ है, राइट। तो ऑलरेडी इफ प्राइस हमारे फेवर में जाता है तो हमें अच्छा खासा मतलब पॉइंट फाइव के डेल्टा के हिसाब से भी ये साठ सत्तर पॉइंट तो ऐसे ही दे देगा। तो ये एक सिनारियो प्लस ज्यादा सेलिंग प्रेशर, अभी देखो कोई भी सपोर्ट है वो इजीली टूटता नहीं है, राइट। तो मे बी प्राइस यहाँ पर आए, थोड़ा बहुत बाउंस करे और फिर नीचे जाने का स्टार्ट कर सकता है। तो इफ ये हो गया सेलिंग प्रेशर ज्यादा होने के बाद। अभी क्या एक चीज सिनारियो हो सकता है कि प्राइस फ्लैट या फिर फ्लैट से थोड़ा सा ऊपर ओपन हो जाए, तो ऊपर ओपन होने के बाद ये वाला जो भी अपना आज का डे का हाई है, या फिर बोल सकते हो कि ये वाला जो भी स्विंग हाई है, तो स्विंग हाई फर्स्ट हमारा रेजिस्टेंस का काम कर सकता है। एक सेकंड में स्विंग हाई ड्रॉ कर लेता हूँ यहाँ पर, ये वाला। ओके, तो मतलब कुछ ज्यादा खास पहली मतलब जो भी हमारा रेजिस्टेंस है एकदम नजदीक है बोल सकते हो, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 80 से 90 पॉइंट ऊपर, तो <coughs> 80 से 90 पॉइंट ऊपर और उससे ऊपर थोड़े और 50 पॉइंट की जगह, तो मतलब डेढ़ सौ पॉइंट, डेढ़ सौ पॉइंट लमसम जगह आप ऊपर की साइड लेके चल सकते हो यहाँ तक की। ओके, ये वाला एक एरिया मैं क्यों ले रहा हूँ तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ। ये प्राइस इफ आपने ये वाला दिन जब के दिन मतलब जो भी चंद्रयान थ्री वाला न्यूज जिस दिन आया था ना, उसके नेक्स्ट डे की बात है ये, तो वहां पर आप देख सकते हो कि ये वाला एक सपोर्ट हमने यहाँ पर ढूंढा था कि मतलब प्राइस एक बार, दो बार, तीन बार सपोर्ट लिया, ब्रेक हुआ, अभी वो रेजिस्टेंस का काम करेगा, राइट। तो वही चीज प्राइस यहाँ पर ओपन हुआ और वहां से ही बाउंस हो गया था और धीरे धीरे ये तोड़ भी नहीं रहा था इजीली, यहाँ पर अच्छा खासा वो हॉल्ट होता हुआ दिख रहा था। तो वो एक हमारा इंपॉर्टेंट एक रेजिस्टेंस बन सकता है प्राइस, कि प्राइस यहाँ से ऊपर जाए, इफ वो डे जो भी प्रीवियस डे का हाई है वहां पर वो सस्टेन करता है ना, तो उससे थोड़ा बहुत ऊपर जाता हुआ दिख सकता है, राइट। पर ये तो हो गई मतलब फ्लैट टू गैप अप या फिर फ्लैट ओपन ओपन होता है और ऊपर जाता है तब की बात। बट आप देख सकते हो कि मतलब जैसे भी मैंने बोला वन साइडेड रैली के बाद एक रिट्रेसमेंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं, वो तो मतलब छोटा भी हो सकता है बड़ा भी हो सकता है, पर एक रिट्रेसमेंट आना चाहिए, राइट। आप वो चीज की शुरुआत यहाँ पर भी देख सकते हो कि आज का आज का जो भी स्विंग हाई था वहां पर ही ट्रैपिंग सिनारियो एक जनरेट हुआ था और वहां से ही थोड़ा बहुत रिट्रेसमेंट ऑलरेडी मार्केट देना चालू कर दिया। तो इफ मतलब आज का ये वाले स्विंग्स जो भी दिख रहा है हमें <coughs> फोर्टी फोर फोर सिक्सटी के अराउंड अराउंड, तो इफ ये स्विंग्स भी टूटना, फ्लैट ओपन होके ये स्विंग्स टूटना चालू करेंगे तो एटलीस्ट हमें ये वाला लेवल जो है थ्री सिक्सटी वाला तो वो इजीली मिल जाएगा, राइट। तो ये एक चीज आप ध्यान में रखिएगा। तो मोस्टली दोनों सिनारियोज मैंने आपको आ, बोल दिए हैं कि मतलब जो ऊपर जाएगा तो क्या करेगा, और हाँ जो भी ऊपर जाएगा, जो भी मैंने लेवल आपको ये वाला बोला, आई थिंक ये फोर्टी फोर सिक्स सेवेंटी या फिर फोर्टी फोर सिक्स फिफ्टी से फोर्टी फोर सेवन हंड्रेड का एक पचास पॉइंट का रेंज पकड़ के चलिए। इफ मार्केट यहाँ से सस्टेन करता है तो फिर ऊपर आप फोर्टी फाइव थाउजेंड देख सकते हो। पर <coughs> एक चीज है कि मतलब फोर्टी फोर थाउजेंड और सॉरी फोर्टी फाइव थाउजेंड हम मतलब अभी के लिए तो एक्सपेक्ट नहीं कर रहे कि मार्केट वहां तक जा सकता है। जो भी वीकली सिनारियो, जो भी लास्ट वाले फ्राइडे वाले एनालिसिस में प्री मार्केट में हमें ऑलरेडी समझाया था कि इफ मार्केट को ऊपर भी जाना होगा तो ये अच्छा खासा होल्ड करेगा या वो वन साइडेडली ऊपर नहीं जाएगा, राइट। तो ये प्रॉपरली अच्छा खासा बिल्डअप बनाएगा, उसके बाद ऊपर जाएगा। और इफ ये सिर्फ बाउंस भी होगा ना तो मे बी ये वाला लेवल भी हमारा ब्रेक हो सकता है और फर्दर लेवल्स फिर हमें देखने को मिलेंगे। तो ये सब चीजें ऑलरेडी डिस्कस हो चुकी है। बट ये तो हो गई मतलब पूरे वीक की बात या फिर दो पांच दिन दस दिन की बात। तो वो दे, वो सब चीजें अभी साइड पर रख के जो भी इंट्राडे स्ट्रक्चर है उस पर ध्यान देते हैं। तो ये चीजें आपको यहाँ पर देखने को मिल सकती है, नीचे सौ, एक सौ दस, सॉरी एक सौ बीस, एक सौ तीस पॉइंट और उससे नीचे फिर सौ पॉइंट और, ओके। तो ये एक चीज आप ध्यान में रखिएगा। प्लस ऊपर भी मैंने दो, दो सिनारियो बता दिए, एक ये वाला लेवल और उसके ऊपर फिर फोर्टी फाइव थाउजेंड, ओके। तो ये एक चीज आप banknifty में ध्यान रखिएगा। अभी चलते हैं finnifty पे। कल finnifty का एक्सपायरी भी है तो देखते हैं finnifty में क्या Price Action बन रहा है। तो finnifty आप देख सकते हो ना कि जो भी पच्चीस अगस्त वाला दिन था ना, तो वहां पर स्टार्टिंग में थोड़ा बहुत वॉलेटाइल था, उसके बाद तो साइडवेज ही रहा। और आज के दिन भी वो ऊपर गया तो कुछ मतलब ऐसा भी नहीं कि वन साइडेडली ऊपर गया, वो बहुत स्लोली स्लोली ऊपर गया था। तो <clears throat> जो भी कुछ रिलायंस वाला भी कुछ न्यूज आने वाला है, प्लस एक चीज होती है ना कि मतलब स्टार्टिंग में कोई भी न्यूज वगैरह आने वाली हो या फिर कोई भी इंडाइसिस पे उसका इम्पैक्ट आने वाला होता है ना, अ, मतलब ये finnifty ने मैं कोई भी इस, अ, अ, किसी भी न्यूज की बात कर रहा हूँ तो मतलब इफ किसी भी चीज पर कोई भी न्यूज का इम्पैक्ट आने वाला होता है तो उसमें अपने को डिस्काउंट होना, प्राइस है जो भी प्राइस है वो डिस्काउंट होना चालू कर देती है। वो एक सिनेरियो क्रिएट होता हुआ हमें दिख सकता है। वो एक चीज दिख रही है, इफ मार्केट कल नेगेटिव ओपन होता है ना, या फिर बोल सकते हैं कि इफ कल एक्सपायरी भी है तो उसे मतलब वन साइडेड मोमेंटम देना हो या फिर अच्छा खासा एक मोमेंटम देना हो तो हम मतलब finnifty में एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि इफ प्राइस है ना यहाँ पर जो भी उसके एकदम नियरेस्ट स्विंग लोज है ये वाले आ, बोल सकते हो कि 19740 वाले, तो ये वाले स्विंग लोज टूटेंगे ना तो ये वाला एक अपना पहले जो भी रेजिस्टेंस था यहाँ पर आप देख सकते हो कि अच्छी खासी बार प्राइस वहां पर हॉल्ट हुआ और फिर वो तोड़ के ऊपर गया, पुल बैक लिया और आज के दिन ये वाला मोमेंटम हमें दिया। ओके, तो ये वाला जो भी 19700 ही बोल सकते हैं अपने कि मतलब थोड़ा ऊपर का ही लेवल लेते हैं, सेफ लेवल। ओके, तो 19700 इफ फोर्टी, फोर्टी, सेवन फोर्टी टूटता है तो 700 तक वो इजीली स्लाइड हो जाएगा। उसके बाद नीचे से एक ट्रेंड लाइन भी मैंने खींची है, ट्रेंड लाइन भी ले सकते हो, प्लस एक ये वाला लेवल भी आप ले सकते हो। तो <coughs> सॉरी गाइस, आप 740 से 700 और फर्दर फिर ये वाला 630 640 वाला लेवल यही ले लेते हैं। आज का जो भी ये वाला स्विंग बना था ना तो वो वाला लेवल। ओके, तो ये आई थिंक आ रहा है 650 का अराउंड। तो मोटा मोटी देखने भी जाएंगे ना तो गिन लेते हैं कितने पॉइंट्स की जगह हमारे पास नीचे के साइड है, राइट। जो भी क्लोजिंग है वहां से आप ये देखने जाए तो एक तो ये 60 पॉइंट ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 60 पॉइंट और, और नीचे जाएंगे तो ये चालीस पचास पॉइंट और। ओके, तो 100 110 पॉइंट की जगह हम नीचे देख सकते हैं finnifty में। ओके, तो ये प्रॉपरली एक Intraday Structure की बात हो गई। अदरवाइज आप देख सकते हो कि नीचे से भी एक ये वाला ट्रेंड लाइन हमारे पास आ रहा है कि <coughs> प्राइस एक बार यहाँ पर सपोर्ट लिया, दूसरी बार यहाँ पर, थर्ड टाइम नीचे ब्रेकआउट किया पर वो ट्रैप करके फिर से ऊपर आ गया, और फोर्थ टाइम यहाँ पर हमें सपोर्ट लेता हुआ कल के दिन मतलब फ्राइडे के दिन दिखा था, राइट। और फिर वो थोड़ा बहुत बाउंस आज के दिन दिखा है। तो देखते हैं अभी ये वाला जो भी बाइंग है, अभी बाइंग आती है ना तो बाइंग पता चल जाता है कि वो स्ट्रॉन्ग बाइंग है, वीक बाइंग है या फिर सिर्फ ट्रैप करने का ट्राई किया गया है, राइट। तो वो सब चीजें आप कंटिन्यूसली चार्ट्स देखोगे तो आपको वहां पर पता चलेगा। तो आप देख सकते हो कि बोल सकते हो हॉल्ट किया है, एक स्पाइक दिया, हॉल्ट किया, स्पाइक दिया, वो कंटिन्यूअस बेसिस पे जो वो स्ट्रॉन्ग बाइंग हमें दिखती है ना कि वन साइडेड मोमेंटम वाला, तो वो एक चीज हमें यहाँ पर नहीं देखने को मिली है। तो देखते हैं, मोस्टली स्टिल हमें थोड़ा बहुत लग रहा है कि मार्केट नीचे की साइड अच्छा खासा यहाँ तक का और यहाँ तक इफ ये वाला लेवल सस्टेन कर जाएगा तो हम वो ट्रेलिंग में निकल जाएंगे, कोई दिक्कत है नहीं। और ये वाला लेवल टूटा तो फिर हम यहाँ तक आ सकते हैं, ओके, ट्रेंड लाइन और फिर ये वाला लेवल, तो वो एक चीज ध्यान में रखिएगा। अदरवाइज आप जो भी फर्स्ट आज का जो भी डे हाई बोल सकते हो finnifty का, तो ये एक आपको अच्छा खासा एक रेजिस्टेंस का काम करता हुआ दिखेगा कल के दिन कि प्राइस इफ फ्लैट ओपन होती है तो इफ प्राइस को ऊपर भी जाना होगा ना, <coughs> इफ किसी ने बीटीएसटी finnifty में नीचे की साइड का लिया होगा तो भी मतलब उनको इतना ज्यादा मतलब बोल सकते हो कि दिक्कत की बात नहीं है, बिकॉज आपको देख सकते हो कि जो भी क्लोजिंग प्राइस है उसके नजदीक नजदीक ही एक रेजिस्टेंस एरिया अपना है। इफ प्राइस फ्लैट ओपन होगा ना तो ये यहाँ पर ही एक बार तो होल्ड करेगा ही करेगा और फिर Price Action बनाएगा, उसके बाद देखेंगे क्या करेगा। तो ये हो गए इफ फ्लैट या फिर फ्लैट से ऊपर जाने का स्टार्ट करेगा तब की बात है। ओके, तो ये दो सिनारियोज मैंने बताए। और इफ ये गैप अप ओपन हो जाता है तो अपने पास है ना दो लेवल्स है मेनली। तो एक मतलब रेफरेंस के लिए ले लीजिए, क्योंकि मुझे मतलब बड़े टारगेट्स नहीं देना, नॉर्मल सेफ सेफ टारगेट्स देंगे और सेफ ही सेफ ही प्ले करेंगे। ओके, तो ये साठ पॉइंट ऊपर का एक टारगेट और फिर ये वाला डे हाई ये वाले दिन का। ओके, तो अपने पास इफ ये गैप अप भी ओपन हो जाता है ना, तो यहाँ पर 60 पॉइंट ऊपर ये वाला एक रेजिस्टेंस एरिया है जहां से मतलब प्राइस नीचे आया, कंटिन्यूसली रेजिस्टेंस लिया था और फिर नीचे की साइड फर्दर रैली स्टार्ट कर दी थी। और एक ये वाला इंपॉर्टेंट लेवल जहां से प्राइस ने अच्छी खासी बार यहाँ पर सपोर्ट लिया था, वो टूट के फिर रेजिस्टेंस का काम करने लगा था। तो ये था आई थिंक बोलने जाए तो नाइनटीन वन हंड्रेड एंड टेन या फिर ट्वेंटी, मतलब बीस तीस पॉइंट का ये वाला जोन ले लीजिए नाइनटीन टू हंड्रेड के ऊपर वाला, ठीक है, नाइनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड सॉरी, तो nineteen hundred and nine, nineteen thousand and nine hundred के ऊपर वाला ये एक जोन आप पकड़ के चलिए कि इफ प्राइस को ऊपर भी जाना होगा ना तो ये यहाँ तक जा सकता है। ओके, और अदरवाइज देखते हैं मार्केट जो भी एक्सपायरी है तो मार्केट कौन क्या कैसा सिनेरियो क्रिएट करता है, राइट। तो यहाँ पर मतलब मोस्टली जो भी पॉसिबिलिटीज थी ऊपर की साइड की और नीचे की साइड की, और या फिर गैप अप या फिर गैप डाउन, मोस्टली सभी सिनारियोज मैंने आपको finnifty में भी यहाँ पर बोल सकते हो कि एक्सप्लेन कर दिया, राइट। तो उसके हिसाब से देखिएगा मोस्टली देखिए प्राइस एक्शन सुपीरियर है, मार्केट सुपीरियर है। ओके, जो भी वो सिनेरियो क्रिएट करेगा, जो भी वो हमें स्ट्रक्चर दिखाएगा, उसके अकॉर्डिंग ही हम ट्रेड लेंगे। ओके, अदरवाइज जो भी मल्टीपल मल्टीपल कंफर्मेशन हम यूज करते हैं वो तो आपको पता ही है। तो देखेंगे कल फिर मार्केट फर्स्ट हाफ के बाद या फिर बोल सकते हो कि एक घंटे के बाद क्या क्या प्राइस एक्शन बनेगा, उसके बाद मतलब finnifty में हम ट्रेड लेंगे। ओके, बस मोस्टली। और दूसरी एक चीज वीकली टाइम फ्रेम पे हमने निफ्टी में नोटिस करी थी कि मार्केट है ना लास्ट वाले वीक में भी अच्छा खासा मतलब बोल सकते हो कि बियरिश या फिर बोल सकते हो कि कंटिन्यूअसली नेगेटिव पैटर्न में ही है banknifty. इफ उसका ये वाला लो टूट गया ना निफ्टी का, तो मतलब अच्छा खासा आ सकता है ये नीचे 19,000 एटलीस्ट साइकोलॉजिकल लेवल तक तो हमें वो दिख ही सकता है। तो देखते हैं फिर। तो ऑलमोस्ट मोस्ट मोस्टली सभी चीज़ें यहाँ पर मैंने एक्सप्लेन कर दी है गाइस। होप सभी को आपको ये वाला प्री Market Analysis वीडियो या फिर बोल सकते हो लर्निंग वीडियो आपको अच्छे से बोल सकते हो कि आपकी लर्निंग में हेल्प करेगा, राइट। तो बस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अदरवाइज जो भी वीडियोज हम पोस्ट करते हैं वो तो करते हैं तो वो आप शेयर करते रहिए, लाइक करते रहिए और जो भी हमारी Community है उसको ज्वाइन करके रखिए फर्दर डिटेल्स के लिए। Okay, thank you so much guys.